हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि गर्भावस्था के दौरान यानी कि प्रेग्नेंट फीमेल को पपीता और Pineapple खाने चाहिए कि नहीं खाने चाहिए। आज तक आप लोगों ने सुना होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान इन दो फूड्स को अवॉइड करना बहुत ज़रूरी है। तो इस बात में कितनी सच्चाई है, हम खा सकते हैं कि नहीं? महिलाओं के मन में बहुत सारे सवाल होते हैं और खासकर प्रेगनेंसी के दौरान, क्योंकि प्रेगनेंसी एक बहुत लंबा सफ़र होता है और प्रेगनेंसी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी पेशेंट को फेस करनी पड़ती है। तो कोई भी महिला हो वो हर एक चीज़ सोच समझ करके ही खाती है, चाहे कोई फ्रूट्स हो, चाहे चाय हो, चाहे केसर वाला दूध हो, मेडिसिन्स हो, है ना। तो हर एक चीज़ को पेशेंट सोचती है कि ऐसा ना हो कि इसका मेरे बच्चे पे गलत इफेक्ट पड़े। तो इस वीडियो में हम डिटेल में जानने वाले हैं कि पपीता और Pineapple को हम गर्भावस्था के दौरान ले सकते हैं कि नहीं, और लेना है तो कब और कितनी मात्रा में आपको लेना है। वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए, तो वीडियो को पूरा देखें। तो हम बात करें कि प्रेगनेंसी के दौरान कौन सा पपीता नहीं खाना चाहिए, तो जो कच्चा पपीता होता है और अधपका पपीता होता है, यानी कि जो रो Papaya होता है उसको खाने के लिए मना किया जाता है, क्योंकि उसमें ऐसे गुण पाए जाते हैं जो टाइम से पहले लेबर पेन को स्टार्ट कर सकते हैं, ब्लीडिंग स्टार्ट कर सकता है। जैसे कि उसमें पेपेन और लेटेक्स दो केमिकल्स पाए जाते हैं जो कि गर्भावस्था के दौरान लेने से मिसकैरेज हो सकता है, यूट्रस में कॉन्ट्रेक्शन आ सकते हैं और ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है। तो अगर आप ये चाहती है कि मेरी प्रेगनेंसी नौ महीने तक इजीली नौ महीना जाए तो इसको खाने की बिल्कुल भी गलती ना करें। अगर आप पका हुआ Papaya खाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप उसको खा सकते हैं। उसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, बहुत सारा न्यूट्रिशन आपको मिलता है। पर पके हुए पपीते में भी आपको उसके जो बीज रहते हैं वो बिल्कुल भी नहीं खाना है, यानी कि उसके सीड्स को नहीं खाना है, क्योंकि बीज बिल्कुल भी बेनिफिट नहीं देते हैं। बीज के भी बहुत सारे नुकसान होते हैं। पर अगर Papaya बिल्कुल पका हुआ है तो वो आप बिल्कुल ले सकते हैं। Papaya आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, दो तीन पीस आप ले सकते हो या एक बाउल आप ले सकते हो। पर जो रो Papaya होता है उसका एक पीस भी नहीं खाना है। और रो Papaya की हम कैसे पहचान करें कि जो कच्चा रहता है, जो वाइट कलर का रहता है, और अध पका जैसे आधा कच्चा आधा सफ़ेद है तो उसको नहीं खाना है। पर अगर आप मार्केट से लेके आ रहे हैं तो आजकल केमिकल से पका दिया जाता है उसको। तो हम चाहते हैं कि भाई प्रेगनेंसी जब हमको नौ महीना क्रॉस करना ही है।
तो कोई भी ऐसा काम ना करे कि प्रेगनेंसी में बीच में वो अटका लगा दे। पर दूसरा सवाल ये भी आता है इधर पे कि जिन महिलाओं को अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई, बच्चा नहीं चाहती, वो महिलाएं तो खूब सारा पपीता खा लेती है, कच्चा भी खा लेती है, पक्का भी खा लेती है, Pineapple का जूस भी पी लेती है, फिर भी ब्लीडिंग स्टार्ट नहीं होती है। तो देखिए यहाँ पे हर एक पेशेंट की बॉडी अलग-अलग रहती है, हर एक का केस भी अलग-अलग रहता है। क्योंकि आ, मैंने तो बहुत सारी ऐसी पेशेंट भी देखी जिनको बच्चा नहीं चाहिए, एबॉर्शन पिल खा ली, एक किट खा ली कुछ नहीं हुआ, दूसरी किट खा ली तब भी कुछ नहीं हुआ। तो जिन महिलाओं की बच्चादानी बहुत ज़्यादा मजबूत रहती है, जिनका सिजेरियन हो चुका है, उन महिलाओं को ये नॉर्मल सी चीज़ें कुछ भी काम नहीं करती हैं। तो अगर कोई भी महिला ये चाहती है कि मैं घरेलू तरीकों से एबॉर्शन करा लूँ या अनवांटेड प्रेगनेंसी को रिमूव कर लूँ, तो ऐसे बिल्कुल भी गलती ना करें। अगर आपको ब्लीडिंग हो भी गई थोड़ी बहुत तो फिर उसमें क्या होगा कि इनकम्प्लीट एबॉर्शन रह जाएगा, जो कि वो काफ़ी प्रॉब्लम देता है, ठीक है। और बात करें हम Pineapple की, तो Pineapple भी नहीं लेना है। Pineapple भी यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन लाता है, यानी कि दर्द लाता है और प्री मैच्योर डिलीवरी कराने में हेल्प करता है। अब हम बात करें कि आप पपीता और Pineapple कब ले सकते हैं, तो जब आपका नौवां महीना कंप्लीट हो जाए, यानी कि जो आपकी डिलीवरी की डेट है और आप ये चाहते हो कि मेरी नॉर्मली डिलीवरी हो जाए, तो ड्यू डेट से 10 दिन पहले, यानी कि 10 से 15 दिन पहले, जैसे कि हमारी जो एक्सपेक्ट डिलीवरी जो डेट है, मान लो कि पंद्रह जनवरी है, ठीक है, तो आपको एक जनवरी से ही पपीता खाना चालू कर देना है। वो आप कच्चा भी खा सकते हो, पका भी खा सकते हो, Pineapple का जूस भी आप ले सकते हो। एक ग्लास जूस सफिशिएंट है आपके लिए। साथ में पपीता आप सौ ग्राम पपीता पर डे खा सकते हो, चाहे वो कच्चा हो पक्का हो, जैसा भी आपको खाना है, ठीक है। तो इन चीज़ों को लेने के बाद में कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है कि इनको खाने से डिलीवरी हो ही जाती है, पर हाँ, क्योंकि जब हम बीच में नहीं खाने को देते हैं तो हम चाहते हैं कि आप एंड में खाइए, कॉन्ट्रैक्शन आएंगे, बच्चादानी रिलैक्स होगी, बच्चादानी का मुंह खुलेगा, तो मे भी कि आपकी डिलीवरी नॉर्मल हो सकती है, पर इस चीज़ का कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है। ये तो सारी चीज़ें एक फ्रूट्स है जो कि हर एक फ्रूट्स की तरह ही वर्क करते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने जाना है कि प्रेगनेंसी में हमको कच्चा, पका Papaya या फिर Pineapple खाना चाहिए या नहीं, और खाना चाहिए तो कब और कितना। धन्यवाद।